तो लास्ट ईयर एक निराशाजनक परफॉर्मेंस के बाद गाइस अपकमिंग सीजन के लिए northeast united fc अपने स्क्वाड को एक चैंपियन फेवरेट टीम की तरह बिल्डअप किया है। अरिंदम भट्टाचार्य जैसे अनुभवी गोलकीपर के साथ मैट डर्बीशायर और माइकल जैकोबसन जैसे फॉरेनर को रिक्रूट किया है, जिनके पास अच्छा खासा इंटरनेशनल एक्सपीरियंस है। एक डेप्थ प्रॉमिसिंग इंडियन स्क्वाड और मार्को बलबुल जैसे मैनेजर जिन्होंने यूरोपियन फुटबॉल में एज ए हेड कोच काफी समय बिताया है। असिस्टेंट मैनेजर भी इस बार इनका चेंज हो चुका है, जहां as a foreign assistant coach Paul Groves और फ्लॉथ पिंटो जैसे इंडियन टैक्टिशियन नजर आएंगे जो यंग टैलेंट को पहचानते हैं। तो चलिए guys northeast united fc का Full Squad को एक बार देख लेते हैं। But first one more thing, then we start the video. So OneFootball is an application where you can get all news about your favorite national team and favorite club, watch live telecast and highlights of all matches. Along with world and European football, you will also get Indian football news and transfer updates. Also here you will get the information about your favorite footballer, match results and live score. So if you are interested in football, then definitely download the OneFootball application for free. Link is in the description, so go and download the OneFootball application. तो हाईलैंडर्स का स्क्वाड में गाइस गोलकीपिंग डिपार्टमेंट के अंदर as a custodian Arindam Bhattacharya के साथ शामिल है मिर्शाद मिचू जैसे टैलेंट और थर्ड गोलकीपर निखिल डेका। डिफेंडर्स का लिस्ट में दो foreigner Michael Jacobsen and Aaron Evans के साथ चार Indian centre back Mohammad Irshad, Jirjar Terang, Mashoor Sharif और गौरव बोरा। लेफ्ट बैक के पोजीशन पर प्रभात लाकरा, गुरजिंदर कुमार, तोंडोम्बा सिंह और इकलौते राइट बैक जोए जोहरलियाना। मिडफील्ड में as a foreigner Yon Gajatanaga and Imran Khan जैसे डिस्ट्रैक्टिव इंडियन मिडफील्डर के साथ शामिल है प्रज्ञान मेधी, प्रज्ञान गोगोई और शहनाज सिंह। अटैकिंग मिडफील्ड में मौजूद है रोमेन फिलिपितियोक्स, जिथिन एमएस, एमानुएल लालचंद चुआहा, रोछार जेला और एमिल बेनी। दोनों विंग फ्लैंक पर दनमोइया रालते, गानी अहमद, अल्फ्रेड लालरुअतसंग और Parthiv Gogoi. And at the end दो फॉरेन स्ट्राइकर मैट डर्बीशायर और सिल्वेस्टर एमेका एकबाउन के साथ एक young promising Indian striker Dipu Mirdha. So overall इस टीम के अगर स्ट्रेंथ के बारे में बात किया जाए गाइस तो goalkeeping department is outstanding, defensive lineup भी बेहतरीन है, जहां आपको माइकल जैकोबसन और एरोन एवांस जैसे एक्सपीरियंस सेंटर बैक नजर आएंगे। गुरजिंदर कुमार, जोय जोहरलियाना और गौरव बोरा भी उस लिस्ट में शामिल है। अटैकिंग लाइनअप भी स्ट्रांग है। डर्बीशायर जैसे एक इन्फॉर्म स्ट्राइकर के साथ सिल्वेस्टर इकबाउन को साइनिंग किया गया है, जो काफी वर्सेटाइल प्लेयर है। बाकी अच्छे इंडियन अटैकर भी नजर आएंगे, छाड़ा, जिथिन एमएस और एमिल बेनी जैसे खिलाड़ी जिनका परफॉर्मेंस गोकुलम के साथ अच्छा था। लेकिन गाइस इस टीम का जो कमजोरी है यानी वीकनेस, वो सिर्फ दो ही जगह पर नजर आते हैं। एक तो है वो राइट बैक का पोजीशन, जहां जोए जोहरलियाना इकलौते ऐसे प्लेयर है जो उस पोजीशन पर खेल सकते हैं, और अगर अनफॉर्चुनेटली वो इंजोर्ड हो जाते हैं तो एक प्रॉपर राइट बैक का कमी northeast united fc को महसूस हो सकते हैं। एंड गाइस इस टीम का जो दूसरा वीकनेस है वो है इनका सेंट्रल और होल्डिंग मिडफील्ड, जहां आपको इमरान खान और जियोन गजातानागा जैसे हाई प्रोफाइल मिडफील्डर तो नजर आएंगे, लेकिन वहीं पर एक एक्सपीरियंस इंडियन मिडफील्डर का कमी भी है। हालांकि शहनाज सिंह इनका स्क्वाड में है, लेकिन वो कभी कभार ऑन the field अपने लिए ही खतरनाक साबित हो जाते हैं।
छोटे छोटे इंसिडेंट पर कार्ड कंसीड कर लेते हैं, जो हमेशा कोचेस का परेशानी बढ़ाते हैं। तो बस यही दो सिचुएशन में इस टीम को थोड़ा दिक्कत आ सकते हैं, बाकी सब कुछ ठीक है। और हाईलैंडर्स का Full Squad स्ट्रेंथ और वीकनेस को लेकर गाइस आप अपना राय कमेंट बॉक्स पर दे सकते हो। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छे लगे तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब, साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑन, ताकि इन फ्यूचर Indian football से रिलेटेड हर एक लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन रेगुलरली आपको हमारे चैनल पर जानने के लिए मिल जाए। So signing out guys and see you again in my next video.